तो इस्त्री हो या पुरुस दोनों के लिए बता रहा हूँ लिंग भेद नहीं है सुबह असनान करके और अगर असनान करने की सामर्थ नहों तो पानी से पूरे सरीर पर पोंचा लगा करके और जो भस्म विभूती भगवान सिव को चढ़ाई जाती है वही भस्म विभूती भगवान सिव के सिवलिंग से असपर्स करा कर ले आईए घर में और उसको एक कटोरी में थोड़ी सी भस्म को रख लीजे और दोनों हाथों में उस भस्म को लगा करके और पूरे सरीर पर उस भस्म का लेप कर लीजे पूरे शरीर पर कोई अंग प्रत्यंग बचना नहीं चाहिए जहां वह बिभूती ना लगे और ये उपाये चालिस दिनों तक लगातार सुबह साम करिए मैं पूरी गारंटी के साथ कह सकता हूं यदि चालिस दिनों तक भगवान सिव की बिभूती का आपने इस्तेमाल कर लिया तो गंभीर से गंभीर बिमारी से भी आप मुक्त हो सकते हैं चाहे वो कैंसर ही क्यों ना हो